Hello everyone, welcome back to the divine tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। सो, आज की जो रीडिंग होने वाली है, इस रीडिंग में मैं देखूंगी कि Aapki Shadi Kisse Hogi, ठीक है। जिस रीडिंग का आप सबको इंतजार था, यस, मैंने वोटिंग करवाई थी, उस वोटिंग में आपने कहीं ना कहीं दोनों टॉपिक को आप लोगों ने बहुत पसंद किया, ठीक है। सो, ये एक टॉपिक था कि Aapki Shadi Kisse Hogi, okay, उनके फिजिकल अपीयरेंस कैसे रहने वाले हैं, या वो किस सेक्टर से बिलोंग करते हैं, या आपको मोटा मोटी आइडिया लग जाएगा, ठीक है। इस रीडिंग में जो भी चीजें निकल के आएगी, मैं ऐसा नहीं कहूंगी कि मैं उनके बारे में आपको ये बता दूंगी वो बता दूंगी, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी चीजें निकल के आती है, मुझे जो इंट्यूशन बेस पे जो मुझे पिक हो रहा है कि यस मुझे ये चीजें आप लोगों से शेयर करनी चाहिए, ये आप लोगों के काम आ सकती है, ठीक है, या ये चीजें फ्यूचर में होने वाली है, डेफिनेटली मैं आप लोगों से शेयर करूंगी, ठीक है, because कुछ भी चीजें निकल के आ सकती है, राइट। सो ये तो हम रीडिंग में ही देखेंगे, जब आपकी रीडिंग करूंगी तभी मैं देख पाऊंगी। सो, अभी आपको किस तरीके से पाइल सिलेक्ट करना है, सबसे पहले मैं आपको पाइल सिलेक्ट के लिए बता देती हूँ, ठीक है, कि आपको पाइल कैसे सिलेक्ट करना है। ओके, सो PILE 1 वालों के लिए मैं बताती हूँ कि PILE 1 वालों के लिए यहाँ पे दी सन का कार्ड है और दी सन के कार्ड में ये डेट ऑफ बर्थ आ रहा है, ठीक है, आप देख लो 1 3 5 7 9 11 13 15 17 19 21 23 25 27 29 31। ओके, सो ये आपके डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखे हुए हैं, डेट ऑफ बर्थ के नंबर लिखे हुए हैं, सॉरी यहाँ पे आपके नंबर्स लिखे हैं, और ये बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है दी सन का, ठीक है, नंबर 1। ओके, अगर आपके डेट ऑफ बर्थ इसमें आते हैं सो नंबर 1 आप नंबर PILE 1 आप सिलेक्ट करोगे। ओके, नंबर 2 वालों के लिए जिनका भी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, यिन यांग की एनर्जी में आ रहा है, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ नंबर अगर इनमें से कुछ है, नंबर 2 आप देखो कि नंबर 2 का कार्ड है और 2 यहाँ पे लिखा है, सन का कार्ड 1 है, 1 इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30। ओके, सो पाइल आप लोगों को किस तरीके से सिलेक्ट करना है, ठीक है, किस तरीके से आप लोगों को अपना कार्ड पिक करना है, ये मैंने बता दिया। उसके बाद भी अगर आपको लग रहा है कि नहीं हम नहीं जा सकते कार्ड, कार्ड से, ठीक है, जो प्रोसेस था पाइल पिक करने का वो प्रोसेस मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से आपको पिक करना है। उसके बाद भी अगर आपका इंट्यूशन कह रहा है कि नहीं मुझे डेट ऑफ बर्थ से नहीं जाना, मुझे कार्ड अच्छा लग रहा है या मुझे कार्ड से ज्यादा एनर्जी मिल रही है या दोनों में से कोई एक कार्ड मुझे बहुत ज्यादा अट्रैक्ट कर रहा है, सो डेफिनेटली आप देख सकते हो, ठीक है, आप अपनी इंट्यूशन के हिसाब से जैसे चाहे वैसे देख सकते हो। ओके, पर अगर मे-, मेरे मुझसे अगर आप पूछते हो कि दी बता दीजिए कैसे देखना है, सो मैं कहूंगी आप अपने डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से जाएं, ठीक है, because हर चीज का अपना एक महत्व होता है और हर चीज में मैं मेडिटेशन करने के बाद ही उस चीज को लिखती हूँ, ठीक है, ताकि एक्यूरेसी आप लोगों से मैच हो सके। ओके, सो आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको कहूंगी आप अपने बर्थ नंबर से ही जाओ, ठीक है। हालांकि अगर आपको नहीं पता या नहीं आप जाना चाहते तो आप अपनी मर्जी से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा टाइम स्टैम्प, ओके। सीधे आप अपने टाइम स्टैम्प पे जा सकते हो। और आप सोच रहे होंगे कि वाह दीदी तो आज पूरा चूड़ी वूड़ी पहन के पूरा रेडी है। <laughs> ओके, सो आज मैं बहुत हैप्पी हूँ और मेरा मूड बहुत ज़्यादा अच्छा है, सो, इसलिए मैं ये रीडिंग को कर रही हूँ, ठीक है, because मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ, बहुत हैप्पी एनर्जी में हूँ। मैं मेडिटेशन करने के बाद बहुत ज़्यादा फ्री फील करने लगती हूँ, बहुत हैप्पी रहती हूँ। इसलिए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स या रीडिंग्स होते हैं तो उसे मैं मेडिटेशन के बाद ही लेके आना प्रेफर करती हूँ, ठीक है। सो ये है मेरा शेड्यूल, मुझे बहुत अच्छा लगता है इस तरीके से रीडिंग करना, ओके। और आज मैं कुछ ज़्यादा ही मूड में हूँ, सो चूड़ी वूड़ी लगा ली है मैंने। आप सब बताना कलर कैसा लग रहा है। <laughs> मुझे तो बहुत प्यारा लगता है। <laughs> ओके, इट्स ओके। सो चलिए देख लेते हैं PILE-1 वालों के लिए कि PILE-1 आपकी डेस्टिनी में कौन है, कौन है वो राजकुमार या राजकुमारी, <laughs> ठीक है। एंड PILE-2 के लिए भी देखेंगे, सो पेशेंस रखें। सबसे पहले बात करेंगे हम PILE-1 के लिए, ठीक है। हेलो PILE नंबर 1। सो ये है आपका कार्ड, ये है आपके बर्थ नंबर। सो चलिए देख लेते हैं कौन है आपके फ्यूचर स्पाउस। ओके, हम्म, दी बहुत ज्यादा समय ले लेती ना इंट्रो में, क्या करूँ, आप लोगों को समझाना पड़ता है ना। इसको मैं यहाँ प्रेस कर दे रही हूँ, ठीक है, ताकि आपको आइडिया लग सके। नहीं समझाऊंगी तो फिर आप लोग कुछ ना कुछ इधर उधर कर दोगे, राइट। उसके बाद कहोगे कि दी ऐसा तो हुआ ही नहीं। हालांकि जनरल रीडिंग है, जरूरी नहीं है कि आपसे सब कुछ मैच करे, ठीक है, फिर भी मोस्ट ऑफ द टाइम कर जाती है। ओके, सो डोंट वरी, ईश्वर का नाम लीजिए, यूनिवर्स को याद कीजिए, ठीक है, सब कुछ अच्छा होगा आपकी लाइफ में, इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यूनिवर्स, डिवाइंस, एंजल्स गाइड करें और बताएं मुझे दी सन, PILE-1 वालों के लिए बताएं यूनिवर्स, जिन्होंने भी दी सन का कार्ड सेलेक्ट किया है, जिनके भी ये बर्थ नंबर्स हैं, उनके लिए बताएं उनके फ्यूचर स्पाउस के बारे में, फ्यूचर स्पाउस के बारे में बताएं यूनिवर्स। सबसे पहले हम देखेंगे कि उनके साथ आपका रिश्ता कैसा रहेगा, ठीक है। Fear, okay, number 9, number 6 love, okay. तो आपके यहाँ पे आपने नोटिस किया नंबर 9 यहाँ पे भी है, नंबर 9 आपको यहाँ पे भी नजर आ रहा होगा, ठीक है, 9 19 आपको नजर आ रहा होगा। तो ये है बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी। मैं इनका माइंडसेट भी चेक करना चाहूंगी, ठीक है, कि भाई माइंड से किस तरीके के व्यक्ति है, कैसा सोच विचार रखते ही अपने माइंड के अंदर, चीज़ों को किस तरीके से, अगर इनके सामने कोई चीज़ें आ गई, ठीक है, सपोज मानिए कुछ ऐसी बातें आ गई, सो किस तरीके से हैंडल करेंगे, ठीक है। कोई कॉम्प्लिकेटेड केस आ गया इनके सामने या कुछ ऐसी बातें आ गई, सो किस तरीके से ये डील करते हैं, ठीक है, कोई भी, कोई भी चीज़ें हो सकती है, किस तरीके से ये डील करते हैं वो चीज़ें हम देखेंगे। फर्स्ट हम टैरो से देखेंगे इनकी पर्सनालिटी, ठीक है, व्यक्ति कौन है, कहाँ से आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं। ओके, टू ऑफ वैंड्स, और इनके जोडिएक साइन भी मैं आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। जो चीजें मेरे हाथ से पिक होती है, यस, मैं आप लोगों से शेयर करूंगी। King of swords, okay, nine of swords, The Hierophant, Temperance, okay, Nine of Pentacles. So pile 1 आपके फ्यूचर स्पाउस की राशि हो सकती है, ठीक है, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn. Okay, इनके फाइनेंस भी चेक करेंगे हम। यूनिवर्स मुझे बताए फाइनेंस में कैसे है ये, करियर बताएँ इनका ऑल ओवर। यूनिवर्स मुझे बताए इनका फाइनेंस और करियर कैसा है। Okay, the Chariot, Ten of Pentacles. तो ये है इनके फाइनेंस और करियर की एनर्जी है। बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी है थ्री ऑफ कप्स। ओके, तो चलिए इनका माइंड सेट देख लेते हैं हम, किस माइंड सेट के व्यक्ति हैं ये। यूनिवर्स मुझे बताएं किसी भी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में या कोई भी सिचुएशन इनके सामने आती होगी तो किस तरीके से हैंडल करते हो सिचुएशन को, इनका माइंडसेट कैसा है, इस व्यक्ति का ऑल ओवर सोचने का तरीका, माइंडसेट कैसा है, यूनिवर्स मुझे बताएं। आप देख रहे हो जो चीज़ें पूछ रही हूँ वही चीज़ें निकल के आ रही है। ओके, हार्मनी, सो मैं इसको यहाँ पे रख देती हूँ, ठीक है। आई होप कि आप लोगों को कार्ड्स नजर आ रहे हैं, नहीं भी दिख रहा है तो मैं बताऊंगी, ठीक है। Wait, one more card, okay, moment to moment. So यहाँ पे आ गए आपके ये कार्ड्स, ठीक है। We are the world. Okay, so इस व्यक्ति की राशि Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius हो सकती है, ठीक है। बात करो कि ये व्यक्ति आपसे प्यार करेंगे कि नहीं, यस डेफिनेटली आप दोनों में लव बॉन्ड जो है वो काफी ज्यादा अच्छा रहने वाला है, ठीक है। नंबर 6 की एनर्जी आई है, नंबर 9 की। हो सकता है आप इनसे मिलने के पहले 69 नंबर बहुत ज्यादा देखोगे, ठीक है, या जब आप मिलोगे इनसे तब कहीं ना कहीं आपको डेफिनेटली 69, 69 या 369 इस तरीके के कुछ नंबर्स आपको दिखेंगे। एंजल्स आपको इनको मिलाने से पहले कुछ ना कुछ इशारे करते हुए नजर आएंगे, ठीक है। बट ऐसा लग रहा है कि आपका ध्यान उस चीज पे है ही नहीं, आप कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा ऐसी एनर्जी पे रहोगे, डार्क एनर्जी में, काफी ज्यादा सैड एनर्जी में आप दिख रहे हो। ऐसा लग रहा है आप चीजों को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं रहोगे, ठीक है। उसी वक्त कहीं ना कहीं इस पर्सन की सडन एंट्री आपके लाइफ में होगी और ऐसा लग रहा है जिस वक्त आप अपने काम में भी व्यस्त नजर आ रहे हो, आप अपने करियर और फाइनेंस के बारे में सोचोगे, ऐसा लग रहा है ना कोई ऐसा रिश्ता आपका रहा है पास्ट में जो ज्यादा चला नहीं, ठीक है। या तो आपके पर्सन ने आपको गोस्ट कर दिया, आपके पास्ट पर्सन ने, या आपके पास्ट पर्सन ने कुछ ऐसी चीजें आपके साथ कर दी जिसके बाद आपका लव पे से भरोसा ही उठ गया, अब आप रेडी ही नहीं हो, ठीक है। आप अगर सेकेंड मैरिज के लिए भी देख रहे हो, यस यस, अगर आपकी शादी नहीं भी हुई है तब भी आप देख रहे हो, सो आप को, कोई ना कोई ऐसे ब्रेक सिचुएशन से निकल रहे हो, ठीक है, उस वक्त ये व्यक्ति आपको मिलेंगे, उस वक्त इनसे कहीं ना कहीं आपकी मुलाकात होगी और ऐसा लग रहा है डिवाइनली गाइडेड हो आप दोनों, ठीक है। कहीं ना कहीं यूनिवर्स ने ऑलरेडी ये प्लान कर रखा है, बिकॉज यहाँ पे टेम्परेंस की एनर्जी है। यस, एंजल्स जो है कहीं ना कहीं ऑलरेडी प्लान कर रहे हैं आपको मिलाने के लिए, ठीक है। आपने कार्ड जो चूज किया है वो किया है दिस सन का, राइट, और यहाँ पे आप देख सकते हो सन है, ठीक है। सो बिल्कुल एक्यूरेट कार्ड आपने चूज करा है। यहाँ पे यूनिवर्स जो है, एंजल्स जो है कहीं ना कहीं आपको प्रोटेक्ट जरूर कर रहे हैं, ठीक है। नंबर 369 डेफिनेटली आप देखने वाले हो, ठीक है। PILE-1 आप लोगों के लिए 369 नंबर बहुत ज्यादा मेजर निकल के आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि या तो आप मैनिफेस्टेशन 369 टेक्निक का यूज कर रहे हो या फिर आपने किया है या आने वाले फ्यूचर में आप डेफिनेटली इस नंबर का उपयोग करोगे, ठीक है। या 369 हो सकता है, 369 अलग अलग है, ठीक है, सिंगल, सिंगल नंबर है ये, हो सकता है आपके भाग्यांक या मूलांक के ये सिंगल डिजिट नंबर हो सकते हैं, ठीक है, सिंगल नंबर हो सकते हैं, इसलिए बार बार आपकी रीडिंग में नंबर प्रेजेंट हो रहे हैं, ठीक है। टू ऑफ वैंड्स, ऐसा लग रहा है ना आप बहुत लंबे समय से एक्साइटेड थे अपने मैरिज को लेके, बहुत लंबे समय से आप सोच विचार कर रहे थे कि काश मेरी शादी हो जाए, ठीक है, काश मैं एक अच्छे रिश्ते, कमिटेड रिश्ते में आ जाऊं, बट वो सब कुछ आपको मिला नहीं। पास्ट में डेफिनेटली आपको किसी पर्सन ने चीट करा, गोस्ट करा और वो चले गए, ठीक है, या तो फिर क्लोजर आपको मिला ही नहीं, बट आप रोते धोते हो, आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे लाइफ में तो कभी कुछ ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है, बट यूनिवर्स कहीं ना कहीं यह जजमेंट करने वाली है और आप एक ऐसे पर्सन से डील करने वाले हो, ठीक है, जब ये फ्यूचर स्पाउस आपके लाइफ में आएंगे, ठीक है, आपके फ्यूचर पार्टनर डेफिनेटली ये काफी अबंडेंट पर्सन है, ठीक है, ये बहुत अबंडेंट पर्सन है। ऐसा लग रहा है ये व्यक्ति जिस चीज में भी हाथ अपना आजमाते हैं ना, उस चीज में इनको सफलता बहुत ज्यादा मिलती है। इनको, अ, बाइक स्कूटी चलाने का या ड्राइव करने का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होगा या इनको बहुत अच्छा लगता होगा, ठीक है, ड्राइव करना। हो सकता है आपको भी बहुत अच्छा ड्राइव, अ, ड्राइविंग करनी आती हो, ठीक है, बहुत अच्छे से आप गाड़ी वाड़ी चला लेते हो, वही इनको भी बहुत अच्छा आता है, ठीक है। ऐसा लग रहा है फाइनेंस में ये बहुत अबंडेंट होंगे। इनकी फैमिली ना एक रिच फैमिली से बिलोंग करती होगी, बिकॉज यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, सो स्टेबिलिटी है इनके फैमिली में, ठीक है। आपकी शादी कहीं पे भी होने वाली है, आप लड़का लड़की जो भी हो, बट येस आपके पार्टनर जो है वो काफी पावरफुल है, ठीक है, और एक फैमिली ओरिएंटल पर्सन है। ऐसा लग रहा है फैमिली की बातों से चलना, सोसाइटी को महत्व देना, ठीक है, रिस्पेक्ट करना, खासकर अगर आप मेल देख रहे हो सो ये इस फीमेल के, इस फीमेल को रिस्पेक्ट करना और सामने वाला भी इसकी रिस्पेक्ट करे और ये भी सामने वाले को रिस्पेक्ट दे, इस तरीके के थॉट्स इनके माइंड में हमेशा रहते होंगे, ठीक है। और कहीं ना कहीं ये व्यक्ति थोड़ा लाइक हल्का सा ऐसा मुझे लग रहा है, ठीक है, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बट ये थोड़ा सा स्टे फॉरवर्ड ही बोलते होंगे, ठीक है। जो इनके मन में होता होगा ना वो डायरेक्टली आपको मुंह पे बोल देंगे कि ऐसे ऐसी चीजें हैं, ऐसा ऐसा चीज है, मुझे नहीं पसंद तो मत करो, या फिर कुछ भी एक्स वाई जेड। ये डेफिनेटली आपको स्टे फॉरवर्ड बोलने में बिलीव ज्यादा रखेंगे। आपकी शादी कहीं पे भी होगी ना, डेफिनेटली ये फैमिली काफी रिच होने वाली है, ठीक है, बहुत ही रिच एंड वेल्दी फैमिली है। और इनके फैमिली में हो सकता है इनके माता पिता, इनकी कोई बड़ी बहन, ठीक है, जिनके किड्स हो सकते हैं, इनकी कोई बड़ी बहन या इनकी कोई बुआ, कोई ना कोई डेफिनेटली फीमेल, अ, एनर्जी है जो मैरिड है, ठीक है, इनके घर पे रहती होगी।
ऐसे भी चांसेस एंड पॉसिबिलिटीज है। इनकी अपनी बहन जो है वो इनसे बड़ी होगी, ठीक है। अगर छोटी भी है सो डेफिनेटली मुझे तो ज्यादा बड़ी के चांसेस लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है इनकी कोई बड़ी बहन है जो इनके साथ रहती होगी, ठीक है। और इनके घर में डॉग्स डेफिनेटली होंगे। ये आपके पार्टनर जो है ना वो एनिमल्स लवर हो सकते हैं, इनको डॉग्स से बातें करना, डॉग को अपने पास रखना, ठीक है, बहुत ही ज्यादा इनको पसंद होगा। यस, ये बहुत प्यार करते होंगे अपने डॉग से। और इनके घर में कोई दो डॉग्स हो सकते हैं, ठीक है, दो डॉग्स हो सकते हैं डेफिनेटली। ये बहुत ज्यादा लाइक बहुत अच्छे से चीजों को मैनेज करते होंगे, ओके। और इनका लाइफ स्टाइल काफी अच्छा दिख रहा है, काफी rich and healthy and wealthy family से ये बिलोंग करते हैं, ठीक है। और बात करूं इनके हाइट की, सो हाइट बहुत अच्छा दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, सब कुछ बहुत अबंडेंट है। इनकी मदर जो है ना इनसे बहुत प्यार करती होगी। सो समटाइम्स आपको लाइक मदर के वजह से ऐसा लग सकता है कि भाई इनकी मदर तो इनको बहुत प्यार करती है, ठीक है, लाइक आप लोगों को स्पेस नहीं मिल रहा है या इस तरीके की बातें आपको लाइक मन में लग सकती है, बट येस इनकी मदर इनसे बहुत प्यार करती है। और इनके, अ, इनके बेटा बेटी जो भी है, ठीक है, आप जी, अ, जो भी आपके लाइफ पार्टनर होंगे, येस ये अपने मदर की रिस्पेक्ट बहुत करते होंगे। अगर स्पेशली अगर आप फीमेल देख रहे हो तो आप ऐसा मान के चलो आपके फ्यूचर हस्बैंड जो होंगे, ठीक है, आपके फ्यूचर स्पाउस, वो बहुत ज्यादा आपको प्यार करेंगे, ठीक है, आपको रिस्पेक्ट बहुत करेंगे, बिकॉज इनको फीमेल की ना रिस्पेक्ट करनी आती है। अगर ये फीमेल भी है ना तो इनको रिस्पेक्ट करना बहुत अच्छे से आता है, ठीक है। और एक चांसेस मुझे यहाँ पे लग रहा है, आप जिस भी व्यक्ति से लाइक आपके जो भी फ्यूचर स्पाउस होंगे ना, इनके फ्रेंड्स बहुत ज्यादा, अगर ये फीमेल है तो मेल फ्रेंड्स बहुत होंगे, ठीक है। इसके वजह से लाइक आप दोनों में थोड़ा सा लाइक हो सकता है कभी कभी, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी हो जाएगा भाई, थोड़ा सा समझना अंडरस्टैंड करना, बिकॉज ये बहुत ही अच्छे बैकग्राउंड से दिख रहा है, ठीक है। इनका नेचर ऐसा नहीं है, हालांकि इनके फ्रेंड्स बहुत रहेंगे, सो ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स की वजह से आप थोड़ा बहुत ट्रिगर हो जाओगे, ओके। सो अगर मेल है तो फीमेल फ्रेंड्स होंगी बहुत ज्यादा, अगर फीमेल है तो मेल फ्रेंड्स बहुत ज्यादा होंगे, बट इनका कोई भी ऐसा चक्कर या लफड़ा वगैरह मुझे नहीं दिख रहा है, ठीक है। बट ये सबके साथ फ्रेंडली रहना, सबके साथ बातचीत करना, हर जगह बैलेंस करके चलना, ये इस व्यक्ति का नेचर होगा, ठीक है। और इनको कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, इनके, इनका ऐसा है कि इनको कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, ठीक है। अगर आप सोचोगे कि भाई मैं इस पर्टिकुलर पर्सन को कंट्रोल कर लूं, अपने पास रख लूं, तो ये पॉसिबल नहीं है, बिकॉज ये व्यक्ति किसी के कंट्रोल में नहीं आती, ये एक फ्री बर्ड्स की तरह फ्लाई करना जानते हैं, ठीक है। और आप जिस सिचुएशन में हो ना, आपको ये हील भी करेंगे, ओके, ये आपको हील भी करेंगे और इस सिचुएशन से डेफिनेटली बाहर निकालेंगे। इनके सोचने का तरीका मुझे ऐसा लग रहा है बाकी लोगों से काफी डिफरेंट है, ओके, जैसे बाकी लोग सोचते हैं ना वैसा काफी डिफरेंट है इनका सोचने का तरीका। ये हर चीजों को ना बहुत डीप लेवल तक सोचते हैं। और सबसे बड़ी बात मुझे यहाँ पे क्या लग रही है कि आपके फ्यूचर स्पाउस ना ज्यादा नेगेटिव नहीं सोचते, ये बिलीव करते हैं यूनिवर्स पे कि यूनिवर्स पे अगर आप बिलीव करोगे और जो चीजें आप अट्रैक्ट करोगे, जो चीजें आप मांगते हो, जो वर्ड्स आप बोलते हो, उसका इफेक्ट बहुत ज्यादा पड़ता है सामने वाले पे या आपकी लाइफ पे असर पड़ता है, ठीक है। ये बहुत ही पॉजिटिव पर्सन रहेंगे। जैसे दी सन का कार्ड, ठीक है। सो इसी तरीके से आपके पर्सन बहुत पॉजिटिव सोचने वाले होंगे और कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल होंगे, ठीक है। आप अगर स्पिरिचुअल हो डेफिनेटली ये भी पर्सन काफी स्पिरिचुअल होंगे। नंबर वन आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है, बिकॉज कार्ड में भी नंबर वन है, बर्थ नंबर में भी नंबर वन है, यहाँ पे भी नंबर वन है। सो ये इस व्यक्ति के बर्थ चार्ट में सन काफी ज्यादा स्ट्रांग है, ये व्यक्ति बहुत ही strong and powerful and strength इनके अंदर बहुत होगा, ठीक है, बहुत पॉजिटिव होंगे और ये हर चीज में पॉजिटिविटी देखेंगे, हर चीज में ये पॉजिटिव सोचेंगे, ठीक है। हर चीज में इनका सोचने का जो तरीका है ना वो बहुत डिफरेंट होगा। पूरी होल लाइफ ना हमारी जो पूरी लाइफ होती है ना वो एक सोच पे डिपेंड होती है, ठीक है। आप अभी सैड हो ना तो आपको सैड ही फील होगा, आप फील ही ऐसा करोगे कि भाई मैं सैड हूँ, मैं रूम में हूँ, ऐसा फील करोगे, राइट। अगर आप कुछ पॉजिटिव फील करो आपको बहुत अच्छा लगेगा, सजना संवरना, घूमना फिरना, शॉपिंग करना, लाइक जैसे कि मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है। वैसे मैं बहुत ही अच्छे कूल मूड में रहती हूँ, ठीक है, बहुत ही लाइक बहुत ही फ्रेश मूड में रहती हूँ। जिस तरीके से मुझे अच्छा लगता है तैयार होना, रेडी होना, जब मैं बहुत फ्री, बहुत अच्छे मूड में रहती हूँ, राइट। सो उसी तरीके से इस पर्सन का सोचना है कि पूरी लाइफ आपकी ना एक सोच पे डिपेंड करती है। उसी तरीके से ये पर्सन ना बहुत ज्यादा पॉजिटिव सोचते होंगे और चीजों को बहुत जल्द मैनिफेस्ट कर लेते होंगे। आप इनको देखोगे इनके, इनके लाइफ में ना इन्होंने बहुत सारी चीजें ना मैनिफेस्टेशन के थ्रू ही अचीव करी है, ठीक है। सो कुछ कुछ लोग होते हैं, ऐसे भी लोग होते हैं जिनका मैनिफेस्टेशन पे काफी स्ट्रांग बिलीव होता है, ठीक है, काफी स्ट्रांग पकड़ होती है। मैं तो कहती हूँ भाई बहुत स्ट्रांग उनको समझ में आ जाता है, ठीक है। जो व्यक्ति इस तरीके के पर्सनालिटी होते हैं ना उनको डेफिनेटली समझ में आ जाता है कि किस तरीके से मुझे चीजों को करना है कि ये लाइफ में मेरे मैनिफेस्ट हो जाए। तो ये व्यक्ति खुश रहना जानते होंगे और लाइफ में जो भी मोमेंट्स आते होंगे ना उसमें भाई ऐसा बोलते हैं ना, जो भी चीजें हैं अभी है जी ले, ठीक है। पर्सन जो है ना इनकी पर्सनैलिटी ऐसी होगी ना भाई, जो मोमेंट है, जो प्रेजेंट मोमेंट है ना उसमें जी लेते हैं। आगे क्या करना है, आगे फ्यूचर प्लान्स क्या होंगे वो देखे जाएंगे, ठीक है। बट ये व्यक्ति ना प्रेजेंट में जीना ज्यादा प्रेफर करते होंगे। यस, नंबर टू अगेन रिप्रेजेंट हुआ है, सो सोलमेट कनेक्शन है आप दोनों का, ठीक है। आप जिनसे भी मिलने वाले हो डेफिनेटली ये आपके सोलमेट है, ठीक है। लव आप दोनों में बहुत स्ट्रांग होगा। ये व्यक्ति ना प्रेजेंट में जीने में बिलीव रखेंगे, ठीक है। मुझे वो सॉन्ग चैनल हो रहा है, यस ये वाला सॉन्ग है, आज ले एक पल में सौ जन्म। बस मुझे एक ही लाइन क्लिक हुआ, ठीक है। मुझे लिटरली मैंने ये सॉन्ग ना सालों साल तक नहीं सुना, मुझे ऐसा लग रहा है कि इस सॉन्ग को मैंने पहले नहीं सुना है, ठीक है। ये बहुत साल बीत चुके, बहुत साल पहले मैंने इस सॉन्ग को सुना था, ओके। बट मुझे लिटरली मुझे रीडिंग करने से पहले या उसके पहले या एक दो साल में तो मैंने बिल्कुल भी सॉन्ग को सुना तक नहीं है, ठीक है। आज ले एक पल में सौ जन्म, ये वाला सॉन्ग डेफिनेटली ये व्यक्ति के जो भी पर्सनालिटी है ना उस पर ये मैच करता होगा, ठीक है, बिकॉज ये प्रेजेंट मोमेंट पे जीने पे ज्यादा बिलीव करते हैं, ठीक है। सो ये सॉन्ग मुझे चैनल हुआ है, आप चाहे तो सुन, चाहे तो सुन सकते हो, ठीक है, आपकी चॉइस है।
और इस पे आपको काफी कुछ आंसर मिल जाएगा इस व्यक्ति के थ्रू। यस, ये व्यक्ति हार्मनी अपने लाइफ में चाहते हैं, ठीक है, और इनके लाइफ में ना ऑलरेडी सब कुछ है। मुझे ऐसा लग रहा है इस पर्सन को ना किसी चीज की कमी नहीं है। इस पर्सन के लाइफ में हार्मनी आप बोल सकते हो, हो पैसे के रिलेटेड ये काफी अबंडेंट है, अपने लाइफ में काफी स्टेबल है। फैमिली बैकग्राउंड भी मैंने आपको बता दिए कौन कौन हो सकते हैं, ठीक है। यस, इस व्यक्ति, इस व्यक्ति को ना पेंटिंग का शौक हो सकता है, अपने फ्री टाइम में नहीं पेंटिंग करना काफी पसंद करते होंगे, गिटार बजाना काफी पसंद होंगे, काफी लवेबल पर्सन होंगे, ठीक है। और ये आपको अपनी फीलिंग्स पता है कैसे बताएंगे, ये अपनी फीलिंग्स ना आपको लाइक अपने टच के द्वारा बताएंगे, ठीक है। आपको टच करके, फिजिकल टच होता है ना, ऐसे टच करना, उस तरीके से ये टच करके आपको बताएंगे कि ये फिजिकल आपके लिए क्या फील करते हैं, ठीक है। ये आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ तोहफा, कुछ ना कुछ चीजें आपको देंगे जरूर, ठीक है। आपको ये स्पेशल जरूर फील कराएंगे, कुछ स्पेशल डेट आप दोनों में होती है। यस, ये व्यक्ति आपको स्पेशल जरूर फील कराएंगे, हालांकि मुंह से ज्यादा बोलेंगे नहीं, ठीक है। ज्यादा बक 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 करने वाले व्यक्ति मुझे दिख नहीं रही है कि हर बात का जवाब आपको ये देंगे, बट यस आपके लिए ऐसी ऐसी चीजें ये करेंगे ना जिसको आप देख के काफी इमोशनल फील करने वाले हो, ठीक है। सो आपका जो ये रिलेशनशिप रहने वाला है ना आफ्टर मैरिज, ठीक, आफ्टर मैरिज ये आपका जो रिलेशनशिप रहने वाला है ना शादी के बाद वाला, ये काफी खट्टा मीठा सा आपको मोमेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। ये व्यक्ति ना लाइक आपके बातों को भी समझेंगे, ठीक है, एक अंडरस्टैंडिंग होती है ना दो लोगों के बीच में, यस ये समझ जाएंगे। आप जो कहना चाहोगे ना ये व्यक्ति पहले ही पिक कर लेंगे, बिकॉज मैंने क्या कहा कि ये व्यक्ति काफी स्पिरिचुअल है और इन्होंने जो भी चीजें अपनी लाइफ में पाई होंगी ये सारा मैनिफेस्टेशन के थ्रू इन्होंने पाया है, ठीक है। इसलिए आपको एंजल्स नंबर डेफिनेटली दिखेंगे 369, नोट करके आप रख लो। 369 नंबर या 1 नंबर में से आपको कोई ना कोई सिंगल डिजिट डेफिनेटली दिखने वाला है, ठीक है। मैं इनके नंबर्स आपको बता देती हूँ, इनके बर्थ नंबर में कौन कौन से नंबर शामिल हो सकते हैं, ठीक है। 10, 7, 9, 6 एंड 2, ये नंबर इनके बर्थ नंबर में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। सो चलिए देख लेते हैं कि डेस्टिनी क्या चाहती है, ठीक है। डेस्टिनी कब तक मिलाती है, <laughs> यूनिवर्स मुझे बताएं कब तक मिलेंगे मेरे व्यूवर्स जो इस रीडिंग को देख रहे हैं वो कब तक मिलेंगे। हालांकि डेस्टिनी सबकी अलग अलग होती है, राइट, राइट टाइम आने पे ही आप मिलोगे, बट फिर भी हम पॉसिबिलिटीज देखेंगे, ठीक है। सो ये दो कार्ड आगे यहाँ पे खुद से आए तो हम ले लेते हैं, कब तक मिलोगे आप। ये व्यक्ति ना किसी लाइक इनके घर के आसपास कोई गार्डन होगा, ठीक है, आ, किसी हीलिंग एरिया में रहते होंगे, यस, कोई वाटर वाली जगह होगी या फिर आसपास इनके घर के आसपास कोई गार्डन होगा, या इनको गार्डनिंग का शौक बहुत होगा, ठीक है। ये बहुत अच्छे अच्छे लाइक फ्लावर्स लाना लगाना, मतलब बहुत ही स्पिरिचुअल व्यक्ति है, नेचर पे काफी बिलीव करते हैं, ठीक है। So blessings and release, yes मैंने क्या कहा कि जिस समय व्यक्ति से आप मिलोगे आप काफी ज्यादा डिप्रेशन में रहोगे, ठीक है। डेस्टिनी भी आपको ये कह रही है, यूनिवर्स भी आपको ये कह रही है कि आपको रिलीज करने की जरूरत है। अगर PILE-1, ठीक है, मैं PILE-1 आप लोगों से कह रही हूँ, अगर आप लोग किसी ऐसे सिचुएशन में स्टक हो जिसमें आपको लगता है कि इस रिश्ते में मुझे कुछ मिल नहीं रहा, मैं आपकी पास्ट की बात कर रही हूँ, यस मैं आपकी पास्ट की बात कर रही हूँ, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि भाई मुझे इस रिश्ते में इक्वल गिव एंड टेक नहीं मिल रहा या मुझे इस रिश्ते में वो सारी चीजें नहीं मिल रही जो मैं डिजर्व करता हूँ या करती हूँ, सो क्यों स्टक हो आप लोग?
आपकी लाइफ में इतनी सारी अपॉर्चुनिटी है, इतना सारा प्यार है, आगे डेस्टिनी आपको कुछ और देना चाहती है, ठीक है, और आप लोग स्टक कहीं और हो। I hope कि मेरी बातें आप लोगों को समझ में आ रही होंगी, ठीक है। ये मुझे आपके फ्यूचर में होता हुआ दिख रहा है। यस, आप जिस व्यक्ति से मिलोगे वो काफी ज्यादा स्पिरिचुअल, गॉड और यूनिवर्स पे बिलीव रखने वाले होंगे, अपने धर्म के अकॉर्डिंग, अपने रिलीजियस के अकॉर्डिंग, ठीक है, जिस भी रिलीजियस धर्म को आप मानते हो उसके अकॉर्डिंग। और इनके ना कुछ कुछ डार्केस्ट जो फेयर होंगे ना वो ये आपको डेफिनेटली बताएंगे, बट स्टार्टिंग में नहीं बताएंगे, ठीक है। इनके अंदर कुछ कुछ डर है, कुछ फेयर्स है इनके, कुछ खराब मुझे नहीं लग रहा, ठीक है, है, बट वो डार्क सीक्रेट ना ये आपसे जरूर शेयर करेंगे, ठीक है। कुछ कुछ है, कुछ होता नहीं है अपने हस्बैंड वाइफ में, कुछ सीक्रेटिव होता है, लाइक शेयर करते हैं हम एक दूसरे से, जो सिर्फ हम एक दूसरे को ही पता होता है, राइट। सो ये चीजें ये व्यक्ति शादी के बाद डेफिनेटली आपको बताएंगे, ठीक है। ये भी मुझे एक मैसेज पिक हुआ, सो मैंने आपको बता दिया, ओके। सो इस पर्सन के मिलने के बाद ना आप दोनों के लाइफ में ब्लेसिंग्स बहुत आएंगी, डेफिनेटली आप बहुत ब्लेस्ड फील करोगे। आपको ऐसा लगेगा कि मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि मेरे लिए इतना बड़ा प्लान यूनिवर्स कर रहे हैं, या इतने अच्छे व्यक्ति से मैं मिल गया या मिल गई, ठीक है। आपको बिलीव नहीं होगा, लिटरली आप बिलीव नहीं कर पाओगे। आपको ऐसा लगेगा कि भाई आ, कुछ तो मेरे साथ मिराकल हुआ है, ठीक है। आप इस चीज को फील करोगे। यस, अगर आप तक से आप यूनिवर्स को सोचते आए हो कि मेरे साथ कुछ नहीं हुआ, आपने मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं किया, अगर अभी तक से आप लोग, होता है ना कुछ लोग बैठ के भाई कोचते रहते हैं यूनिवर्स को कि क्या किया तूने मेरे लाइफ में, ऐसे पर्सन को लाके रख दिया, जिंदगी झंड कर दी और अब कुछ कर भी नहीं रहा है, मूवमेंट कुछ हो भी नहीं रहा है मेरे लाइफ में, ठीक है। तो बहुत मैंने सुना है इस तरीके से, ठीक है, लोग डेफिनेटली थोड़ा सा डिप्रेशन में चले जाते हैं, उसके बाद ये सारी हरकतें वो करने लगते हैं, ठीक है। सो, यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप किसी ऐसे सिचुएशन में स्टक हो जिसमें आपको रोना धोना और कुछ नहीं मिल रहा है, इक्वल गिव एंड टेक नहीं मिल रहा, सामने वाला पर्सन आपको कमिटमेंट नहीं दे रहा, काफी लंबा समय हो चुका है आपके रिश्ते में, सो जरूरत है आपको PILE-1 यहाँ पे रिलीज करने के लिए, ठीक है। आप रिलीज करो, जस्ट यूनिवर्स पे छोड़ दो आप, ठीक है, सब कुछ। आप डेफिनेटली एक दिन इसी वीडियो के नीचे में कमेंट करके आप बोलोगे कि मैम ये गाइडेंस मैंने फॉलो किया और आज मेरे लाइफ में बहुत ही ब्यूटीफुल सा प्यारा सा राजकुमार या राजकुमारी आ गई है या आ गया है, ठीक है। ये मेल फीमेल दोनों के लिए है। सो, आप खुद आके बोलोगे, ठीक है। और ये मैं मानती हूँ because मैं बहुत ही डिसिप्लिन के साथ रीडिंग करना पसंद करती हूँ, राइट। जैसे कि मेडिटेशन, आप लोगों के बर्थ नंबर्स लिखना, ठीक है, उसके बाद कार्ड्स पुल आउट करना, और नतीजा आपके सामने है, सारा कुछ यहाँ पे मैंने निकाल के रखा है, ठीक है। आप खुद मिला लो, मैच कर लो, देख लो अपनी संतुष्टि के लिए। बट येस PILE-1, अगर आप इस डिप्रेशन वाले सिचुएशन में हो सो जल्दी से आपको निकलने की जरूरत है, ठीक है। धीरे धीरे करके खुद को पुश कीजिए, निकलिए वहां से, ओके। और आपके लाइफ में एक ब्यूटीफुल सा मोमेंट आपका इंतजार कर रहा है, एक ब्यूटीफुल सा राजा या रानी आपका वेट कर रहे हैं, ठीक है, जो काफी स्टेबल है, आपको स्टेबल लव दे सकते हैं, स्टेबिलिटी दे सकते हैं, ओके। आपके love life में बहुत ही सारा अबंडेंस ला सकते हैं। यस, ये बात कर रही हूं मैं आपके फ्यूचर स्पाउस की। लव देखो आप कितना ज्यादा लव है, एक दूसरे से हमेशा बंधे रहना, एक दूसरे से अपने सारे सीक्रेट शेयर करना, ठीक है, एक दूसरे के प्यार में खो जाना, बहुत ही ब्यूटीफुल सी एनर्जी है। So claim this energy guys, triple six लिख के आप लोग क्लेम करो, ठीक है ना, बहुत लोग ट्रिपल सिक्स लिख सकते हो PILE-1, और आप नंबर 1 को भी ले सकते हो, ठीक है। नंबर 1 से भी आप क्लेम करो या फिर ट्रिपल सिक्स से भी कर सकते हो। ट्रिपल सिक्स लिख के एक हार्ट ड्रॉप कर देना, ठीक है, और 1 1 लिख के एक हार्ट ड्रॉप कर देना, इस तरीके से भी आप कर सकते हो अगर मन नहीं है। सो थैंक यू यूनिवर्स भी लिख सकते हो, ठीक है। बट किसी भी तरीके से क्लेम जरूर करें। यस, आपके लाइफ में बहुत जल्दी लव एंटर होने वाला है, आप चाहे ना चाहे, ठीक है, बट लव एंटर होगा आपकी लाइफ में और बहुत जल्द ये चीजें होने वाली है, ठीक है, बहुत जल्द होने वाला। अब हम देखेंगे कि आप मिलोगे कब इनसे, ठीक है, क्या पॉसिबिलिटीज है, क्या प्रोबेबिलिटी है जो आप कब मिलोगे, ठीक है। सो एक टाइमिंग हम देख लेते हैं। सो आप मिल कब सकते हो, ठीक है, इनसे कब तक चांसेस हैं आपके मिलने के। डिवाइन गाइड करे और बताए PILE-1 वालों के लिए ये अपने सपनों के राजकुमार राजा रानी से कब तक मिलेंगे। डिवाइन गाइड करे और बताए इनको कि कब तक ये मिलेंगे, कौन सा महीना रहेगा। यूनिवर्स गाइड करे। ओके, कार्ड आ रहा था। आप देखोगे टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है, ठीक है, यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड्स था। यस, आप डेफिनेटली इस वक्त एंजाइटी, डिप्रेशन एंड कहीं ना कहीं बहुत ही प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन का सामना करोगे। जिस समय ये व्यक्ति आपके लाइफ में एंटर होंगे, डेफिनेटली आप कुछ ना कुछ ऐसी चीजों का सामना कर रहे होंगे जो चीजें आपकी लाइफ में मैटर ही नहीं करती, जो चीजें आपके लिए है ही नहीं, ठीक है। मैंने पहले ही कह दिया था कि PILE-1 आपको रिलीज करने की जरूरत है। डेस्टिनी भी आपसे ये कह रही है, यूनिवर्स भी आपसे कह रही है कि रिलीज, अगर कुछ ऐसा टॉक्सिक है आपकी लाइफ में, रिलीज, रिलीज कीजिए, ठीक है। और ये आप कर दोगे। यस, जून से जुलाई के बीच में आप अपने लाइफ से वो सारे टॉक्सिक चीज को निकाल के फेंकने वाले हो, ठीक है, या आप डिस्कनेक्ट होने वाले हो जो चीज आपको सर्व नहीं कर रही है। ओके, यूनिवर्स मुझे बताएँ, अगर आपकी लाइफ में कोई ऐसा डिप्रेशन वाला सीन नहीं है ना, सो डेफिनेटली आपकी जो फ्यूचर स्पाउस है या तो उनका कोई पास्ट रिलेशनशिप अच्छा नहीं होगा या वो इस सिचुएशन से निकल रहे होंगे, निकलने की या मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे होंगे, तब ये आपसे मिलेंगे, ठीक है। सो आप देख लेना ये सिचुएशन आपकी है, आपकी नहीं है, सो आप ऐसा मान के चलो आपके फ्यूचर स्पाउस आपसे जब मिलेंगे सो इनका पास्ट रिलेशनशिप ये छोड़ के आएँगे, ठीक है। और जिस वक्त, जिस समय आप इनसे मिलोगे ना अपने फ्यूचर स्पाउस से, डेफिनेटली वो च-, उस वक्त कहीं ना कहीं ये बिल्कुल सिंगल रहेंगे, अकेले रहेंगे, अपने लाइफ में खुशियाँ मना रहे होंगे, ठीक है। आपके भी पायल में मुझे, अ, एक मिनट, हाँ, यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स है ना, एंड इनकी एनर्जी में यहाँ पे भी बॉटम ऑफ द डेक में थ्री ऑफ कप्स आया था, ठीक है। मैं आपको अच्छे से दिखाती हूँ, आप चाहे तो रीडिंग को ऐसे पीछे ले जाके भी आप देख लेना, ठीक है। बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी थ्री ऑफ कप्स ही आई थी एंड यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स है। मुझे ऐसा लग रहा है बहुत लोग जुलाई के एंडिंग में मिलने वाले हो, ठीक है। कॉन्ग्रेचुलेशन PILE-1, आप तो बहुत क्लोज हो भाई, छक्का मारा आप लोगों ने तो। हाँ यस, आप लोगों तो मुझे ऐसा लग रहा है भाई बहुत क्लोज हो आप, ऐसा लग रहा है कि बहुत क्लोज, लाइक ऐसा लग रहा है मुझे, आ, आप अपने फ्यूचर स्पाउस से मिलने के एक महीने डिस्टेंस पे हो, ठीक है।
एक महीने के अंदर अंदर आप अपने पार्टनर से, फ्यूचर स्पाउस जिनसे शादी होगी उनसे आप मिलोगे किसी ऐसे जगह पे। दीदी थोड़ा सा बता दीजिए कहाँ पे मिलेंगे। <laughs> ठीक है, तो मैं आपको बताती हूँ, आप एक ऐसे प्लेस पे मिलोगे जहां पे कुछ सेलिब्रेट हो रही होंगी चीजें, ठीक है। कोई इवेंट हो सकता है, कुछ सेलिब्रेशन हो सकता है, या कोई पूजा पाठ हो सकता है, या कोई स्पिरिचुअल टेम्पल हो सकता है, ओके, जहां पे आप इनको मिलोगे। डेफिनेटली आप एक ऐसे प्लेस पे इनको मिलने वाले हो जहां पे कुछ चीजें सेलिब्रेट हो रही होंगी, किसी की शादी, इंगेजमेंट, ओके, कुछ ना कुछ फिक्स हो रहा होगा, कोई मंगल कार्य चल रहा होगा। नंबर थ्री की एनर्जी आई है, यस, कोई मंगल कार्य चल रहा होगा जिसमें ये व्यक्ति आपको मिलेंगे, ठीक है। चांसेस है कि आपको किसी पार्टी फंक्शन या किसी स्पिरिचुअल धार्मिक जगह पे ही आपको मिले, बिकॉज ये व्यक्ति काफी ज्यादा पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति है, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया था कि इस व्यक्ति के घर के आसपास या तो गार्डन होगा या फिर वाटर वाली जगह होगी। यस, ये किसी ऐसे जगह से बिलोंग करते हैं जहाँ पे बहुत अच्छा, बहुत बड़ा कोई रिवर हो सकता है, नदी हो सकती है, पार्क हो सकता है, ठीक है। इस तरीके की जगह में ये रहते हैं, ठीक है। और ये अपनी मदर के साथ ना उस वक्त कहीं जा रहे होंगे, ट्रैवल कर रहे होंगे, ठीक है। बहुत लोगों के लिए जुलाई के एंडिंग तक आप इनसे मिल सकते हो या जुलाई मंथ आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, और बहुत लोगों के लिए नेक्स्ट जन से जनवरी से फरवरी तक आप इनसे मिल लोगे, ठीक है। अपने फ्यूचर स्पाउस से आप मिलोगे, ठीक है। दीदी बहुत लंबा टाइम हो गया, मुझे पता है जनवरी फरवरी बहुत लंबा हो गया ना, अभी मिलना था। यस, बहुत लोगों की डेस्टिनी में है कि आपको जुलाई में मिलना था, बहुत लोगों की डेस्टिनी में है कि आप इनसे जनवरी से फरवरी के मंथ में ही मिलोगे, ठीक है। ठंड का मौसम रहेगा, यस, थोड़ा सा पानी पानी सा मौसम, ऐसा नहीं होता लाइक बारिश बारिश का मौसम होता है, उस उस समय आप इनसे मिल सकते हो। और बहुत लोग तो जुलाई में ही मिलने वाले, ठीक है। सो प्रे कीजिए भाई, अपने लाइफ के लिए प्रे कीजिए, यूनिवर्स से प्रे कीजिए। ये व्यक्ति काफी एक्शन वाले व्यक्ति होंगे, ठीक है, बहुत ज्यादा एक्शन लेते होंगे अपनी लाइफ में, ठीक है। सो, बहुत ही पॉजिटिव रीडिंग आई है PILE-1 आप लोगों के लिए। भाई खट्टा मीठा वाला रिलेशनशिप मुझे यहाँ पे लग रहा है, ओके। लाइफ में जब तक पाइसेस ना हो ना तो लाइफ में मजा नहीं आता है, ओके। इंसान सामने वाला थोड़ा सा लाइक रहना चाहिए, <laughs> राइट, जिसको आप छेड़ो, मारो, पीटो, झगड़ा करो उसके साथ, खाओ पियो घूमो, कुछ भी करो, ठीक है। बट आप दोनों का बॉन्डिंग ऐसा रहेगा ना कि भाई कितना भी फाइट हो जाए, एक दूसरे के सीक्रेट्स बता लो, एक दूसरे को मार डालो, उसके एक दूसरे को बहुत ज्यादा झगड़ा कर लो, मार दो, उसके बाद भी कहीं ना कहीं प्यार जो है ना वो बना रहेगा, ठीक है। जब मिलोगे भाई प्यार करने के लिए टूट पड़ोगे एक दूसरे में <laughs> बिकॉज यहाँ पे दी लवर्स की एनर्जी है, ठीक है। सो कुछ बहुत ही पाइसेस वाला रिलेशनशिप मुझे ऐसा लग रहा है, खट्टा मीठा सा स्वाद हो सकता है आप दोनों के रिलेशनशिप का, ठीक है, यस। बट कुछ कुछ ऐसे भी मोमेंट्स होंगे जिसमें आप इनका और ये आपका साथ बहुत अच्छे से देंगे, ठीक है। सो, जो भी पॉसिबिलिटीज, जो भी प्रोबेबिलिटी, जो भी कुछ निकल के आया मैंने आप लोगों से शेयर कर दिया, ठीक। जो चीजें निकल करके आती है रीडिंग में, यस मैं आपको जरूर बताऊंगी, ठीक है। और ये व्यक्ति का ना आना बहुत फास्ट रहेगा, ठीक है, बहुत फास्ट ही आएंगे। और हाँ, मैं आपको एक बात बताई थी, ठीक है, ये नहीं, ये चीज पे आप जज मत करना कि मैम ने यहाँ पे स्काई कलर की चूड़ी पहनी है तो ये स्काई कलर बता रही है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे इंट्यूशन से ऐसा फील हो रहा है कि लाइक मुझे ऐसा पिक हो रहा है, ठीक है, कि आपके लिए ना green colour and sky colour काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। डेफिनेटली अगर ग्रीन कलर ये भी रिप्रेजेंट कर रहा है कि जिस समय आप इस व्यक्ति से मिलोगे, अगर आप इस वाले कंडीशन पे हो, ten of swords, nine of swords की सिचुएशन में हो, सो ये आपको हील करेंगे, ठीक है, इनका हार्ट चक्रा हील हो जाएगा या आपका हार्ट चक्रा हील होगा इनसे मिलने के बाद, ओके। और स्काई कलर ही रिप्रेजेंट कर रहा है कि आप दोनों में चीजें बहुत ब्यूटीफुल रहेंगी, ठीक है, बहुत ही लाइक आसमान की तरह साफ सुथरा क्लियर चीजें रहेंगी आप दोनों में, ठीक है, एक स्काई की तरह। कोई चीज की आ, ऐसा नहीं होगा कि कोई किसी कुछ छुपा रहा है, किसी का चक्कर कहीं और चल रहा है, ठीक है, किसी का अफेयर कहीं और चल रहा है, ऐसा कुछ नहीं रहेगा। आप दो जिस्म एक जान मुझे लग रहे हो, ठीक है, दो लाइक बॉडी है और सोल एक जैसा लग रहे हो कि भाई दोनों के मन में एक ही जैसा बात रहेगा, ठीक है। सो, बहुत ही ब्यूटीफुल सा रिलेशनशिप आपका रहने वाला है जिनसे आपकी शादी होगी। यस, जो भी पॉसिबिलिटीज थी मैंने आपको बता दी। PILE-1 अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो रीडिंग को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ब्यूटीफुल एनर्जी को जरूर क्लेम कीजिए, ठीक है। शेयर जरूर कीजिएगा वीडियो को, ढेर सारा प्यार दीजिए भाई, आपकी लाइफ में आपका प्यार आने वाला है बहुत जल्द, ठीक है। I pray I wish कि PILE-1 आप लोगों की लाइफ में ढेर सारी खुशियां आए और बहुत जल्द आपका फ्यूचर स्पाउस आपको मिले और आप एक बंधन में बन जाओ और आप दोनों का रिश्ता जो है वो बहुत ही ब्यूटीफुल हो, ठीक है। सो मैं प्रे करूंगी PILE-1, ठीक है, आप सभी के लिए। ओके, सो ढेर सारा प्यार दीजिएगा PILE-1। मैं मिलती हूँ आप सभी से अगली रीडिंग में। Okay, bye PILE-1। Hi PILE number 2। So ये है आपकी रीडिंग। ओके, आपने अगर ये कार्ड सेलेक्ट किया है यिन यांग का और आप डेट ऑफ बर्थ के नंबर्स ये है, ठीक है। सो ये आपकी ही रीडिंग है। सो मैं इसको यहाँ पे प्रेस कर देती हूँ ताकि आपको समझ में आए कि यस ये मेरी रीडिंग चल रही है। सबसे पहले हम देखेंगे कि ये पर्सन आपसे कितना प्यार करेंगे, ठीक है, आप दोनों में लव बॉन्डिंग कैसी होगी। ओके, ऐसा नहीं है कि जो चीजें मैंने PILE-1 में बताई वो चीजें सेम मैं आपको PILE-2 में भी कवर करूँ, ठीक है। कुछ भी निकल के आ सकता है, जो भी चीजें आपके पार्टनर या आपके पर्सन के लिए निकल के आएंगे मैं वही चीजें आप लोगों से शेयर करूंगी, ठीक है। जरूरी नहीं है कि मैंने उसमें फिजिकल अपीयरेंस सारे बता दिए या फिर मैंने जॉब के रिलेटेड या करियर के रिलेटेड कुछ बता दिया तो मैं इसमें भी पूरा होल कवर करूंगी, ठीक है। जो चीजें मैं क्या कह रही हूँ कुछ भी निकल के आ सकता है, ठीक है। सो ओपन माइंड होके देखिए इस रीडिंग को और ईश्वर से प्रार्थना कीजिए, यूनिवर्स से, ठीक है, बिकॉज प्रेयर्स बहुत पावरफुल होते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आप दोनों में लव रिलेशनशिप कैसा रहेगा। यूनिवर्स गाइड करे, बिकॉज आप सबको वही जानने की जल्दी रहती है, राइट, इसलिए मैं वही देख रही हूँ। <laughs> सबसे पहले डिवाइन गाइड करे और बताएं।
लव रिलेशनशिप कैसा रहेगा? जैसे कि आपने कार्ड सेलेक्ट किया है ट्वेंटी टू नंबर का, राइट, और कार्ड आपने सेलेक्ट किया है यिंग यांग। ये एनर्जी जो है ये एक ट्विन फ्लेम को रिप्रेजेंट करती है, आपके कार्ड्स आ चुके हैं, ठीक है, और ट्विन फ्लेम को रिप्रेजेंट करती है, राइट। सो वैसे ही पता चल रहा है कि आप जिस भी व्यक्ति से आपकी शादी होने वाली है वो आपके पास्ट लाइफ पर्सन है, ठीक है, और इनके साथ आपका डेफिनेटली पास्ट लाइफ कॉन्ट्रैक्ट है और आप दोनों ट्विन फ्लेम हो सकते हो, चांसेस है, सब नहीं हो सकते बट येस चांसेस है, स्ट्रांगली सोलमेट या ट्विन फ्लेम हो सकते हैं आप लोग, ठीक है। Control, okay, rest and reconsider, okay, number eight, number nine इनके बर्थ नंबर में भी शामिल हो सकता है, ठीक है, एंड नंबर वन भी हो सकता है इनके बर्थ नंबर में शामिल हो। सो, चलिए हम टैरोट से भी देखते हैं और क्या कुछ पता चलता है इस व्यक्ति के बारे में, ओके, आपके फ्यूचर स्पाउस के बारे में। सफलिंग पे फोकस कीजिए, बहुत लोग क्या है ना सफलिंग को स्किप कर देते हैं। डिवाइन गाइड करे और बताए मुझे, यूनिवर्स गाइड करे और बताए मुझे PILE-2 वालों के लिए कि उनके फ्यूचर स्पाउस की ऑल ओवर लाइफ कैसी होगी, ऑल ओवर उनका लाइफ स्टाइल, उनका करियर, उनके फैमिली लाइफ, ऑल ओवर उनका लाइफ कैसा रहने वाला है, कैसा है यूनिवर्स बताएं। सेवन ऑफ वैंड्स, डेफिनेटली मैंने इस कार्ड को ना शफल, शफल करने के टाइम पे फील किया था कि ये बहुत मेहनती व्यक्ति है, ठीक है। व्हील ऑफ फॉर्च्यून के पार्टनर जो भी है ना वो काफी मेहनत करने वाले पर्सन है, ठीक है। ये जो कुछ भी अपने लाइफ में इन्होंने पाया है ना ये इनको विरासत में मिल जाती है सारी चीजें, बैठे बहुत लोगों की होती है ना प्रॉपर्टी जो पहले की होती है, राइट, सो वह सारी सारी चीजें मिल जाती है, बट इस व्यक्ति को ना बहुत सारे स्ट्रगल के बाद मिला है, ठीक है। इनके लाइफ में जो भी चीजें आज इन्होंने पाया है, ठीक है, और जो भी चीजें आज इनकी लाइफ में है ना ये इनको विरासत में नहीं मिली, ये ये चीजें इन्होंने खुद से अर्न की है, ठीक है, खुद से कमाई है, चाहे वो रिस्पेक्ट हो, चाहे वो इनका करियर हो, जॉब हो, डेफिनेटली इन्होंने खुद से क्रिएट करा उन सारी चीजों को, ठीक है। हालाँकि चीजें इनके लाइफ में भी बहुत ब्यूटीफुल नहीं दिख रही है कि पास्ट में इनका बहुत भाई बहुत अच्छा गया होगा, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि कुछ समय पहले से, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ठीक है, आपको ऐसे भी पता है कि मैं मीठी मीठी बातें नहीं कर सकती कि भाई बहुत अच्छा है, लक है, ये है, वो है, नहीं। ओके, सो मुझे यहाँ पे लग रहा है कि व्यक्ति काफी ज्यादा मेहनती पर्सन है और ये मेहनत करने पे बिलीव रखते हैं, ठीक है। अगर किसी चीज को पाना है तो उसके लिए आपको एफर्ट डालना होगा, उसके लिए आपको मेहनत करनी होगी। यस, ये चीजों में एफर्ट डालने में बिलीव रखते हैं, ठीक है। सेवन ऑफ वैंड्स की एनर्जी है, डेफिनेटली आपके पर्सन की राशि हो सकती है एरीज, लियो, सैजिटेरियस, ठीक है। आपके पर्सन बोल रही हूँ मतलब आप समझ जाओ कि फ्यूचर स्पाउस की बात कर रही हूँ, ठीक है। एंड व्हील ऑफ फॉर्च्यून की एनर्जी है, सो आप इनसे डिवाइन टाइमिंग पे ही मिलोगे, ठीक है। हालाँकि हम देखेंगे कि कब तक चांसेस है, बट यस ऐसा लग रहा है कि आप इनसे डिवाइन टाइमिंग पे मिलोगे। और ये व्यक्ति ना ऐसा लग रहा है कि चीजों को जल्दी से एक्सेप्ट करने वाले पर्सन नहीं है, बिकॉज इनके लाइफ में कुछ ना कुछ चीजें ऐसी रह चुकी है जिसमें इन्होंने पास्ट में मिस्टेक तो करी है, ठीक है। Clarify the two of swords, Definitely page of swords, swords की एनर्जी है। डेफिनेटली ये व्यक्ति ना बहुत क्विक एक्शन नहीं लेते, ठीक है। जैसे कि अभी डिसाइड किया, अभी सोचा और भाई एकदम से एक्शन लेके कूद पड़े उस काम पे, तो ऐसी एनर्जी नहीं है। कहीं ना कहीं सोच विचार बहुत करते हैं, ठीक है, और चीजों को जल्दी से एक्सेप्ट नहीं करते। आप अगर इनको कोई काम दे दोगे ना, तो इसमें ये दस बार उसको तो लाइक पहले तो देखेंगे, ठीक है, काम सही है नहीं है, या फिर करना है नहीं करना है, दस बार उस चीज को मतलब ये देखने में बिलीव रखते होंगे। बट बहुत लोग होते हैं ना, कुछ भी दे दो भाई, कुछ भी कर लिया, फटाफट से खा लिया, निकल लिया, तो ऐसा नहीं है इनके लाइफ में। सोच समझ के कुछ भी करते हैं, ठीक है, एकदम से डिसीजन लेके कूद नहीं जाते, ठीक है, बहुत सोच समझ के किसी को अपने लाइफ में एंट्री देते हैं, बहुत सोच समझ की चीजें करने में ये बिलीव रखते हैं। वाटर साइन इनका हो सकता है, ठीक है, Cancer, Scorpio, Pisces, page of pentacles. इनका इस वक्त ना फोकस मुझे ऐसा लग रहा है जब आप इनसे मिलोगे तो इनका फोकस इनका करियर पे बहुत ज्यादा होगा, ठीक है, इनका कंट्रोल इन पे होगा और करियर पे बहुत ज्यादा होगा। किसी लव रिलेशनशिप में इनका कोई चक्कर वक्कर नहीं चल रहा होगा, ठीक है। टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, यस, इन्होंने अपने लाइफ में ना काफी लंबे समय से रिलेशनशिप को एक्सपीरियंस नहीं करा होगा। जब आप इनसे मिलोगे इन्होंने अपने लाइफ में रिलेशनशिप को एक्सपीरियंस करना बंद कर दिया होगा। बट यस, जब ये आपसे मिलेंगे आपके फ्यूचर स्पाउस तो ये लव को फील करेंगे, ठीक है, इनको फील होगा, लव फील होगा आपकी तरफ से। कैसे आप इनको फील कराओगे कि लव कैसे होता है, ठीक है, लव कैसे किया जाता है, या आप इनके डोर्स को ना ओपन करते हुए नजर आ रहे हो। काफी लंबे समय से ना इस व्यक्ति ने ऐसा लग रहा है खुद पे कंट्रोल किया होगा। इनका ऐसा मानना होगा कि डेस्टिनी को जब मिलाना है, ठीक है, जब मेरे फ्यूचर स्पाउस को मेरे करीब लेके आना है, या जब हम दोनों की शादी होनी है, या हम दोनों को मिलना है, तब हम मिल लेंगे, ठीक है। उसके पहले हम अपनी लाइफ में इंजॉय करते, करियर बनाते, ठीक है, खुश रहते हैं, मेहनत करते हैं, इन तर, इस तरीके की सोच वाले व्यक्ति हो सकते हैं, ठीक है। हालांकि मैंने इनका कार्ड नहीं निकाला अभी तक कि किस माइंड सेट के व्यक्ति हैं, ठीक है, वो हम ओसोजन डेक से देखने वाले थे, बट मुझे यहाँ पे लग रहा है कि चीजें यहीं पे क्लेरिफाई होंगी, ठीक है, यहीं पे क्लेरिफाई हो गई। सो मैं देखूंगी जरूर, ठीक है, फिर भी कंफर्मेशन के लिए देखूंगी जरूर। बट येस, मुझे यहाँ पे हंड्रेड एंड टेन परसेंट लग रहा है कि ये व्यक्ति किसी भी लव रिलेशनशिप में नहीं है करंटली। जिस भी, जो भी पर्सन आपके लाइफ में आने वाले हैं ना, डेफिनेटली उनके लाइफ में अभी कोई रिलेशनशिप, कोई रिश्ता नहीं है, इनका पूरा फोकस अभी करियर पे है और ये लंबे समय से ना लव को फील नहीं किए। आपको मिलने के बाद इनका हार्ट जो है वो ओपन होगा, ठीक है। काफी लंबे समय से इन्होंने खुद पे कंट्रोल रखा है, नंबर एट, ओके, डेफिनेटली इन्होंने खुद पे कंट्रोल किया हुआ है बहुत काफी लंबे समय से, और हार्ड वर्क बहुत ज्यादा करते हैं, ठीक है। चांसेस है किसी पहाड़ी वाले जगह पे ये रहते हो या कहीं जॉब करते हो या सिटी इनको लाइक चेंज करना पड़ता होगा, ठीक है, डेफिनेटली इनके एक जगह से दूसरे जगह इनका ट्रेवल होता होगा। लोगों की आंखें आपके पार्टनर के ऊपर में बहुत रहती होंगी, ठीक है। ये एक चीज आप इन पे नोटिस करोगे जब आप इनसे मिलोगे, ये चलेंगे या कहीं पे आपके साथ जाएंगे या इनका उठना बैठना इतना ज्यादा अच्छा है ना, लोगों के साथ इनका बिहेवियर इतना अच्छा है कि लोगों की आंखें ना आपके पार्टनर पे बनी रहती है, ठीक है। समटाइम्स इनको ना लाइक नजर लगने की भी प्रॉब्लम होती है, कहते हैं ना कि भाई सामने वाला इंसान बहुत सुंदर है, सो कहीं ना कहीं लोग जो होते हैं वो जज कर लेते हैं या किस तरीके से नजर लगाए थे, राइट। सो ये एनर्जी लाइक इनमें आपको कभी कभार देखने को मिलेगी कि ये बहुत ज्यादा हंस रहे हैं, लोगों में उठ बोल बैठ रहे हैं, बोल रहे हैं सो इनको लोग ना लाइक उनके क्यूटनेस की वजह से इनको नजर लगा दे रहे, ठीक है। लड़का है तब भी बहुत ज्यादा लाइक आप इनके स्किन देखोगे, इनके जब आप इनको देखोगे ना सो आप लाइक नोटिस करोगे कि ये व्यक्ति काफी ज्यादा शांत स्वभाव के हैं, ठीक है, यूनिवर्स पे बिलीव करते हैं और गले में किसी तरीके का लॉकेट ये हो सकता है पहनते हो और ये बहुत ही यूनिक वे में आपको दिखेंगे, ठीक है। ज्यादा इनका फैशन में देख नहीं पा रही हूँ, बट येस सिंपल चीजों में भी काफी अच्छे लगने वाले, काफी अच्छे दिखने वाले ये पर्सन होंगे, ठीक है। ये लड़का लड़की दोनों के लिए मैं कह रही हूँ कि येस इनको सिंपल रहना और सिंपल दिखना काफी पसंद होगा, बट उसी में इनका लुक जो है ना काफी अट्रैक्टिव होगा। जो लोग इनके लाइक इनसे ना आंखें नहीं हटा पाते होंगे, ठीक है। हो सक हो सके तो उल्टा आंख लगा देते हैं, नजर नजर लगा देते हैं इनको, बट येस लोग आंखें नहीं हटा पाते, इतने ज्यादा ब्यूटीफुल पर्सन है ये, ठीक है। फोर ऑफ कप्स, ये ना अपने लाइफ में किसी को भी एक्सेप्ट नहीं करते होंगे जल्दी से, जैसे कि मैंने आपको बताया टू ऑफ सोर्ड्स है यहाँ पर, राइट। सो ये जल्दी से किसी को एंट्री नहीं देते होंगे। हालांकि आपका भी जब प्रपोजल इनको जाएगा ना सो ये सोचेंगे, ठीक है, आपको सुन के लाइक लग सकता है भाई शॉक्ड कि भाई सोचेंगे, क्या सोचेंगे, ओके, बट सोचेंगे, हालांकि होना आप ही से है, ठीक है, डेस्टिनी आपसे जुड़ी है तो भाई होगी तो आपसे, राइट है, बट फिर भी ये सोचेंगे, बहुत सोच विचार करेंगे ये, लाइक थोड़ा समय ले सकते हैं, ठीक है। अगर दोनों की फैमिलीज मिल रही है या दोनों की बातचीत फोन पे स्टार्ट हो रही है, ठीक है, आपकी फैमिली की और इनकी फैमिली की, मैं दोनों की डायरेक्ट कनेक्शन की बात नहीं कर रही, अगर दो फैमिली आपस में बात कर रहे हैं सो ये बहुत सोचेंगे, एक्सेप्ट करूं नहीं करूं। आपके मन में भी ये दुविधा हो सकती है कि एक्सेप्ट करूं नहीं करूं, बट मुझे आपके फ्यूचर स्पाउस की ज्यादा लग रही है कि ये ज्यादा सोचेंगे कि क्या इस लव को, इस प्रपोजल को एक्सेप्ट करना सही रहेगा नहीं रहेगा। मैंने स्टार्टिंग में ही आपको कहा कि ये बहुत सोच विचार करने वाले व्यक्ति है, ठीक है। सो ये थोड़ा सा समय लेंगे, उसके बाद हो सकता है आपकी फोटो वगैरह इनके पास जाए, ठीक है। इस तरीके की सिचुएशन बनेगी कि आपकी फोटो इनके पास और इनकी फोटो आपके पास जाएगी, तो फैमिली के थ्रू, फ्रेंड्स के थ्रू या रिलेटिव्स के थ्रू हो सकता है, ठीक है। या कोई बाहर का कोई मेल इन, आ, मेल ऐसा दिख रहा है कि कोई बाहर का मेल है जो आप दोनों को रिश्ता लगा रहा है, ठीक है, आपके घर रिश्ता भेज रहा है, उसके बाद उनके घर से रिश्ता आ रहा है, इस तरीके की कोई सिचुएशन हो सकती है आप दोनों के बीच में, ओके। सो जब ये एक्शन लेंगे ना और जब ये आपको देखेंगे, इनका एक्शन जो होगा वो सडन एक्शन होगा, ठीक है, सडन एक्शन ये लेंगे, बट यह सोच विचार करके जब ये आपको देख लेंगे, आपको एनालाइज करेंगे, तो इनका दिल करेगा कि एक बार मिल ले क्या, एक जुड़ाव सा महसूस होगा, एक कनेक्शन सा फील होगा, ठीक है। और आप दोनों की फोन पे ना बातचीत काफी घंटों घंटों होने वाली है, ठीक है। ये चीज भी मुझे लग रही है कि यस आप दोनों ना एक दूसरे से बहुत ज्यादा घंटों घंटों बातें करोगे और काफी स्लो साउंड में बात करोगे। I don't know मुझे क्यों पिक हो रहा है कि काफी स्लो साउंड में बात करोगे। दी एम्प्रेस, तभी तो मैं सोचू, ओके, दी एम्प्रेस की एनर्जी आई है। आपके पार्टनर बहुत ही स्टेबल और ग्राउंडेड पर्सन है, ठीक है, बहुत ही स्टेबल और ग्राउंडेड पर्सन है। नंबर टू हो सकता है जब इस व्यक्ति से आप मिले, सो नंबर टू आपको बहुत ज्यादा दिखेगा, ठीक है। और नंबर टू इनके बर्थ नंबर में शामिल होगा, इनका मूलांक होगा या भाग्यांक होगा, ठीक है, या पूरा डेट ऑफ बर्थ प्लस करने पे सिंगल डिजिट इनका टू आता होगा। बट येस ये आपके सोलमेट है, जिनसे भी आपकी शादी होगी ये आपके सोलमेट है, ठीक है।
ये आपके सोलमेट हो सकते हैं जिनसे भी आपकी शादी होगी। नाइन ऑफ कप्स, हर एक विश को आपको शादी के बाद ना आपकी हर एक ख्वाहिश, आपकी हर एक विश, आप जो भी चाहोगे ना डेफिनेटली ये पूरा करने का पूरा प्रयास करेंगे, ठीक है। ये सोचेंगे कि किस तरीके से मैं किस तरीके से सामने वाले के विश को फुलफिल कर सकता हूँ, ठीक है, किस तरीके से मैं हम दोनों के लाइफ में सिचुएशन क्रिएट कर सकता हूँ, या किस तरीके से हम दोनों की लाइफ में हमारी सारी विशेष पूरी हो सकती है। सो ये अपने से ज़्यादा ना आपके विश को पूरा करने में आ, रहेंगे ये, ठीक है। आप कुछ भी मांग लो इनसे, कोई ड्रेस हो गई, कोई ज्वेलरी हो गई, अगर आप फीमेल देख रहे हो, ठीक है, अगर कुछ भी चीज़ें आप इनसे मांगोगे ना डेफिनेटली आपको देंगे ज़रूर, ठीक है। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस इनकी राशि हो सकती है। Aries, Leo, Sagittarius, Virgo, Taurus, Capricorn भी है, ठीक है। सो ये सारी राशियां हो सकती है। हम इनका माइंडसेट भी देखेंगे, ठीक है, कि भाई कैसे माइंडसेट के व्यक्ति है, हालांकि हम देख वही रहे, ठीक है, फिर भी मैं कंफर्म करूंगी। दी हैंगमैन, आप दोनों का रिश्ता ना पहले ऐसा होगा कि लाइक कि जब दोनों एक दूसरे से मिलोगे या रिश्ता लगेगा ना तो थोड़ा सा होल्ड पे जा सकता है, ठीक है, इस व्यक्ति की तरफ से, बिकॉज इनको इनसिक्योरिटी बहुत ज्यादा फील होती है, इनसिक्योर बहुत रहते हैं। हाँ, बट एक चीज इनमें है कि एक बार हाथ थाम लिया तो भाई छोड़ना नहीं है, ठीक है। काफी रिस्पॉन्सिबल पर्सन दिख रहा है, ऐसा लग रहा है। रिस्पॉन्सिबिलिटी जितनी भी हो निभाते बहुत अच्छे से हैं, ओके, केयर बहुत अच्छे से करते हैं और सारी विश को डेफिनेटली ये पूरा करेंगे। बट आप दोनों को ना ऐसा लग रहा है डिवाइन टाइमिंग पे ही आप दोनों का मिलन होगा और डिवाइन ही आप दोनों को एक दूसरे से मिलाएगी, ठीक है। ये थोड़ा समय लेंगे, ठीक है, ये लड़का लड़की जो भी है डेफिनेटली ये समय लेंगे जरूर, ओके। उसके बाद ये सोच विचार करेंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है, बट एक्शन इनका काफी प्योर होता होगा, ठीक है। सो चलिए देख लेते हैं इनका माइंडसेट कैसा होने वाला है, ओके। सो जब आप मिलोगे सो किस तरीके से आप दोनों मिलोगे, ठीक है, या डेस्टिनी में क्या चीजें लिखी हुई है आप दोनों की, एक होने के बाद एक होने के पहले माइंड, ओके, इनका सोचने का तरीका मैं यहाँ पे देख रही हूँ, creativity, okay, yes, new vision. So इस व्यक्ति का ना सोचने का जो तरीका है, ठीक है, ये ना बहुत ही ज़्यादा साइलेंट रहने वाला है। जैसे कि मैंने आपको रीडिंग के दौरान बताया, यस, ये बहुत साइलेंट रहने वाले व्यक्ति होंगे, एकदम से कोई डिसीजन ये नहीं लेते होंगे, ठीक है। और जो चीज़ें इन्होंने माइंड में क्रिएट कर ली ना, वो चीज़ें लाइक ये रियलिटी में चेंज करने पे बिलीव रखते होंगे, ठीक है। इनके ना रिश्तेदार, मैं ऐसा बता दूं, इनके आसपास के लोग या इनके रिश्तेदार कुछ खास ठीक नहीं है, ठीक है। पता नहीं क्यों मुझे ये एनर्जी पिक हुई कि यस, जब इनके घर रिश्ता जाएगा, ठीक है, या आपसे इनके रिश्ते की बात चलेगी ना, तो बाहर के लोगों की इन्वॉल्वमेंट होगी, ठीक है। अब बाहर के लोग ना इनको कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, हालांकि उस वक्त ये बात आपको पता चलेगी नहीं पता चलेगी, वो तो उस वक्त ही आप जानोगे, राइट। बट यस, मुझे ऐसा लग रहा है कि जब बाहर के लोगों को पता चलेगा कि इनके साथ फलाना के लड़की के साथ या फलाना के लड़की के साथ रिश्ता हो रहा है, सो बाहर के लोग बहुत एंटर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। बट आपके व्यक्ति जो है ना वो काफी ज्यादा माइंड से शांत रहने वाले पर्सन है। ऑब्वियसली जो व्यक्ति माइंड से शांत रहता है ना उसका इंट्यूशन काफी अच्छा होता है, ठीक है। और आपके पर्सन ये सारी चीजें पिक कर लेंगे कि लोग नहीं चाहते कि मेरे लाइफ में खुशियां आए या मेरे लाइफ में चीज़ें बेटर हो, ठीक है, या लोग मुझे लाइक अपने हिसाब से चलाने की कोशिश कर रहे हैं, कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। सो कहीं ना कहीं ये व्यक्ति जो है अपना माइंड ज़रूर यूज़ करेंगे, ठीक है, उस वक्त, और ये एक नया विजन क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, आप दोनों के बीच में चीज़ें जो है वो क्लियर करने की कोशिश करेंगे। बट यस, इनके लाइफ में कुछ ना कुछ लोग हैं और उनके बारे में ये सोचते ज़रूर है, ठीक है, कि लोग क्या कहेंगे या लोगों में ये बातें फैलेंगी तो क्या होंगी, हालांकि सब कुछ अच्छा रहेगा नहीं रहेगा। सो लोगों के हिसाब से आप कह सकते हो कि थोड़ा बहुत ये सोचते ज़रूर है, ठीक है। और आपके पार्टनर के लाइफ में ना लोगों की इन्वॉल्वमेंट बहुत रहती है, लोग इनके लाइफ में दखल बहुत देते हैं कि भाई कुछ लोगों का काम होता है ना, कुछ तो होता नहीं है, ठीक है। जो बेचारे अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होते हैं, सोच रहे होते हैं, उनके भी लाइफ में कहीं ना कहीं ताकना झांकना इनका चालू रहता है। तो इनके रिलेटिव्स, इनके पड़ोसी या इनके आसपास के लोग कोई, कोई भी हो सकते हैं, ठीक है। बट आपके पर्सन जानते हैं कि इन लोगों की एनर्जी सही नहीं है, सो ये जल्दी से कनेक्ट नहीं होंगे, ठीक है। Don't worry, ये जल्दी से कनेक्ट होने वाले पर्सन नहीं है, ओके। इनका मानना ऐसा है कि लाइफ में कुछ अचीव करना है, लाइफ में कुछ पाना है, सो हमेशा नेगेटिव चीज़ों को छोड़ने में ही भलाई है, ठीक है। ये छोड़ने में, रिलीज करने में बहुत बिलीव रखते होंगे। यस, ये बहुत ही एक ऐसे पर्सन दिख रहे हैं जो स्पिरिचुअल होंगे, ठीक है, स्पिरिचुअलिटी को मानते होंगे, ओके। और कहीं ना कहीं इनके अंदर हर एक समय आप एक अलग रूप देख सकते हो, ठीक है। ये खुद को ना लाइक समय समय पे चेंज करते होंगे, जैसे कि अपना हेयर कट, लड़की है तो हेयर कलर करवाएगी, स्ट्रेट करवाएगी बाल, ठीक है। और हर समय समय में इनका ड्रेस चेंज होता होगा या ड्रेस को लेकर के ड्रेसिंग सेंस इनका काफी अच्छा हो सकता है, ठीक है। जैसे कि लोगों की आंखें बनी रहेगी इन पे, राइट। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग रीडिंग पे ही मैंने आपको कहा था कि यस, ये सिंपल दिखते होंगे, ठीक है, सिंपल होंगे बट काफी अट्रैक्टिव होंगे। आपके पार्टनर सिंपल व्यक्ति है बट ये काफी अट्रैक्टिव दिखते होंगे, ठीक है। हल्का एक टी शर्ट भी डाल लिया, एक जींस भी डाल लिया ना, तो उसमें भी देखोगे भाई वाओ क्या लुक है, क्या अदा है, ठीक है। ऐसी वाली एनर्जी है आपके पार्टनर की। डेफिनेटली ये काफी क्रिएटिव होने वाले हैं और माइंड से काफी ज्यादा क्रिएटिव है ये, ठीक है। बहुत क्रिएटिविटी है इनके अंदर, आर्ट करना, नई नई चीजों को डिजाइन करना, ये हो सकता है किसी डिजाइनर वाली फील्ड से हो, ठीक है, कुछ डिजाइन का काम हो सकता है, खासकर ज्वेलरी वगैरह का मुझे लग रहा है कि ज्वेलरी का इनका कोई शॉप होगा या ज्वेलरी रिलेटेड कोई काम करते होंगे या डिजाइन करते होंगे, कुछ तो कुछ चीजें हैं, ठीक है, जो ये करते हैं। इनका खुद का बिजनेस भी हो सकता है, कोई काम भी हो सकता है, ठीक है, कहीं के बॉस हो सकते हैं, कहीं के लीडर हो सकते हैं ये। ओके, सो चलिए देखते हैं डेस्टिनी क्या चाहती है या क्या देना चाहती है आप दोनों को, ठीक है, या डेस्टिनी में क्या चीजें हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि आप पर्सन से मिलोगे कैसे, फ्लो। ओके, उसके बाद हम देखेंगे कि आप कहाँ मिलोगे, कैसे मिलोगे। कम्युनिटी डेफिनेटली, गोइंग फॉरवर्ड, चलते जाइए, ठीक है, जिस मार्ग पे हो जैसे हो आप चलते रहो। ये पर्सन भी ऐसा ही बिलीव करते हैं कि चलते रहो, ठीक है, अपने लाइफ में। सो, यहाँ पे यूनिवर्स आपसे कह रही है कि फ्लो के साथ आप चलते रहो, ठीक है। जो चीजें अभी आपकी लाइफ में घटित हो रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में आपको वो सारी चीजें नहीं मिलेंगी, ठीक है, ये कार्ड भी कहीं ना कहीं यही रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपको फ्लो के साथ चलते जाना है, ठीक है, आपको रुकना नहीं है, आपको पास्ट की तरफ बार बार नहीं देखना। अगर पास्ट आपका अच्छा रहा है सो जाके देखिए, ठीक है, आप पास्ट अच्छा नहीं रहा है सो आप पास्ट की तरफ मत देखो, आप फ्यूचर की तरफ मूव करो, बिकॉज फ्यूचर ऐसा कह रही है कि आपके लाइफ में बहुत सारी चीजें अबंडेंस है। ओके, यहाँ पर रैम्बो की एनर्जी बनी है, ब्यूटीफुल कलर्स आपके लिए green, orange and purple colour आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। सो ऐसा लग रहा है आपकी लाइफ में ना चीजें डार्क से ना लाइट में जाएंगी, ठीक है। ऐसा लग रहा है जब इस व्यक्ति से आप मिलोगे ना सो काफी फ्लो के साथ आप चलोगे। यस, आप काफी फ्लो के साथ चलते हुए नजर आ रहे हो एंड ये व्यक्ति आपको एक डार्क एनर्जी से एक लाइट एनर्जी में लेके आएंगे, ठीक है। या आप दोनों ना एक दूसरे को डेफिनेटली कंप्लीट करोगे। इनसे मिलने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि यस, ये मिलने के पहले बहुत सारी सिचुएशन आप दोनों में क्रिएट होगी, ठीक है। इतना ईजी नहीं रहने वाला बिकॉज बाहर के लोगों का इन्वॉल्वमेंट है। उसके बाद भी जब आप दोनों मिलोगे ना डेफिनेटली काफी ज्यादा एक दूसरे से निपट जाओगे, ठीक है। ऐसा लगेगा कि बस एक दूसरे के ख्याल में खोए रहना, घंटों घंटों बातें करना। हालांकि व्यक्ति साइलेंट रहेंगे, बहुत स्लो आपसे बात करेंगे, बट येस ये आपसे बात बहुत ज्यादा करेंगे, ठीक है। बटरफ्लाइज की एनर्जी आ रही है, सो येस ये रिश्ता काफी स्पिरिचुअल रहने वाला है। आप दोनों ही कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल व्यक्ति हो और स्पिरिचुअलिटी पे आप दोनों का बिलीव बहुत ज्यादा होगा। डिवाइन यूनिवर्स एंजल्स को आप बहुत मानते होंगे, ठीक है। आपके पर्सन का भी मानना है, यस आपके पार्टनर भी बहुत मानते हैं। और बटरफ्लाइज की एनर्जी रिप्रेजेंट कर रही है कि आपके लाइफ में बहुत जल्द कमिंग सून आपको वो सारी चीजें मिलने वाली है जो चीजें आपने सोची भी नहीं है, ठीक है। आपके जो भी फ्यूचर स्पाउस है ना डेफिनेटली आपके लाइफ में रंग भर देंगे। ऐसा लग रहा है आप एक डार्क एनर्जी में रहोगे उस वक्त और आपके लाइफ में ना ये लाइट भर देंगे, ठीक है, लाइट लेके आएंगे। आप दोनों एक दूसरे के लिए लाइट हो। यस, आपकी डेस्टिनी आपको एक ऐसे पर्सन से मिलाने जा रही है जो भाई आपके लाइफ में ढेर सारा अबंडेंस लेके आए, ठीक है, ढेर सारी चीजें आप दोनों में होंगी। यस, रिश्ता काफी ब्यूटीफुल रहेगा। ओके, बट ये पर्सन ना काफी मेहनती पर्सन है। ओके, तो चलिए देखते हैं यूनिवर्स मुझे बताए कब मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, क्या पॉसिबिलिटीज रहेगी इनके मिलने की। यूनिवर्स PILE-2 वालों के लिए बताएं। Page of swords, okay, the high priestess, the wheel of fortune. भाई क्या चाहिए आप लोगों को और? हाँ, the wheel of fortune, the wheel of fortune, divine timing बहुत क्लोज है, ठीक है। एस ऑफ बैंड्स, यहाँ पे भी आई थिंक एस ऑफ बैंड्स आया था, राइट? एस ऑफ सोर्ड्स आया था यहाँ पे, यस, एस ऑफ बैंड्स, न्यू बिगनिंग ओके आप दोनों ना हर वक्त एक दूसरे को समझोगे, ठीक है? इस व्यक्ति से चांसेस है कि आप अक्टूबर से नवंबर के मंथ में मिलो, ठीक है? और बहुत ही सडन मिलोगे इनसे ओके इनसे सडन मिलने के चांसेस ऐसा लग रहा है कि अक्टूबर के मंथ में फाइनली आपको अप्रोच करते हुए दिखाई देंगे। फाइनली अप्रैल के नवंबर, अक्टूबर से नवंबर के बीच में ये व्यक्ति आपको अप्रोच करते हुए नजर आएंगे, ठीक है? और ये आपको फाइनली प्रपोज प्रपोज करेंगे, ठीक है? अपनी तरफ से ये आपको एक ऑफर देंगे। हालांकि रिश्ता जो है आपका अरेंज मैरिज हो सकता है, ठीक है? फैमिली के थ्रू आप लोग जा सकते हो, बट येस ये व्यक्ति इस तरीके से लाइक आपको अप्रोच करेंगे कि आपको लगेगा कि भाई हमारा तो लव प्लस अरेंज हो रहा है, ठीक है? ऐसा कुछ रिश्ता आप दोनों में होने वाला है। एंड व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड ही रिप्रेजेंट कर रहा है कि यस कि आप लोग डिवाइन टाइमिंग के बहुत क्लोज हो, ठीक है? टू टू थ्री मंथ्स ऐसा लग रहा है, थ्री टू फोर मंथ्स या टू टू थ्री मंथ्स बाद आप इस पर्सन से मिलोगे, ठीक है? दसवें महीने में मिल सकते हो। यस आप इस व्यक्ति से ना दसवें महीने में मिल सकते हो, मुझे ऐसा लग रहा है अक्टूबर के मंथ में, ठीक है? Yes October to November note करके रख लो PILE-2, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अक्टूबर से नवंबर के महीने में मिल सकते हो, ठीक है? टेन दसवां महीना आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, या कोई इवेंट, कोई सेलिब्रेशन या इनका बर्थडे, कुछ ना कुछ उस महीने में आता जरूर होगा, ठीक है? और डेस्टिनी आप दोनों को मिलाएगी, सो डोंट वरी। कुछ ना कुछ उस वक्त नहीं व्यक्ति कुछ न्यू आइडियाज पे काम कर रहे होंगे, ठीक है? जिस वक्त ही आपको मिलेंगे डेफिनेटली अपने लाइफ के उस क्षेत्र पे काम कर रहे होंगे जहां पे इनको कुछ स्टेबल करना होगा, या तो इनका बिजनेस ऑलरेडी है तो उस बिजनेस को और ज्यादा बढ़ाने के बारे में सोचेंगे, ठीक है? अगर इनके लाइफ में आ, कुछ ना कुछ न्यू बिगनिंग हो रही होगी, या तो कोई नया घर इन्होंने खरीदा होगा, या इनके पास कोई नई गाड़ी आई होगी, या कुछ ना कुछ है अक्टूबर के मंथ में, ठीक है, जिसमें आप दोनों मिलोगे जरूर। और ये व्यक्ति उस वक्त अपने लाइफ में कुछ ना कुछ न्यू बिगनिंग कर रहे होंगे, ठीक है, कुछ ना कुछ नई चीजें खरीद रहे होंगे। ओके, काफी इंट्यूशन इनका बहुत अच्छा है भाई, इनका इंट्यूशन बहुत अच्छा है। बात करो इनके फैमिली बैकग्राउंड की, सो यस फैमिली भी काफी अच्छी रहने वाली है, कोई बहुत ज्यादा बड़ा फैमिली नहीं होगा, ज्वाइंट फैमिली मुझे नजर नहीं आ रहा, ठीक है। हो सकता है इनके फैमिली में आ, इनके भाई हो सकते हैं दो, ठीक है, इनकी मदर हो सकती है, ये हो सकते हैं, ठीक है, आपके फ्यूचर स्पाउस हो सकते हैं। और इनके फादर जो होंगे वो कहीं दूर सिटी में जॉब करते होंगे, ठीक है, ऐसे भी चांसेस है, जॉब बिजनेस जो भी इनका होगा, इनके फादर इनसे दूर रहते होंगे, या फिर इनका फादर का कुछ इशू हो सकता है, ठीक है, कुछ ना कुछ होगा, या इनके फादर इनसे दूर रहते हैं, या फिर कुछ भी, ठीक है, फादर के रिलेटेड कुछ भी चांसेस हो सकते हैं। दी हाई प्रीस्टेस की एनर्जी रिप्रेजेंट कर रही है कि व्यक्ति काफी ज्यादा इंट्यूशन इनका बहुत अच्छा है, ठीक है। सो आप अगर सोचोगे कि इनको बेवकूफ बना दो, झूठ बोल दो या कुछ भी बोल दो, तो ये व्यक्ति आपका कुछ नहीं बोलेंगे, ठीक है। डेफिनेटली ये व्यक्ति आपकी एनर्जी को पिक कर लेंगे, आपसे इनका जुड़ाव बहुत अच्छा होगा, ठीक है, और ये एनर्जी को पिक कर लेंगे बिकॉज ये व्यक्ति जो है काफी शांत माइंड के, मैंने क्या कहा, ये मेडिटेशन करते होंगे, जिम जाते होंगे या योगा कुछ, तो ये ऐसा करते हैं जिसमें ये शांत रहना प्रेफर करते हैं, और ठीक है। और जो व्यक्ति का मन शांत होता है ना, वो व्यक्ति चीजों को ना काफी अच्छे तरीके से पिक कर पाता है, राइट। सो इस व्यक्ति के अंदर ये चीजें आप नोटिस करोगे, ठीक है। इनको कोई भी झूठ बोल के बेवकूफ नहीं बना सकता। ये लोगों की चालें भी पकड़ लेते हैं कि लोग सामने वाला क्या सोच रहा है, अच्छा सोच रहा है, बुरा सोच रहा है, ठीक है। सो ये आपको भी पूरी तरीके से समझने में समय लेंगे और आपको समझेंगे, ठीक है। हालांकि शादी आपकी इनके साथ ही होगी, बट येस जिस व्यक्ति के साथ आपकी शादी हो रही है ना, वो एक काफी मेहनती, एक हार्ड वर्किंग पर्सन है, ठीक है। और जीवन में एक जीवन साथी के लिए क्या चाहिए आपको, जब वो व्यक्ति आपके लिए इतना ज्यादा हार्ड वर्क कर रहा है, ठीक है, या हार्ड वर्किंग पर्सन है, राइट। सारी चीजें जो है उन्होंने खुद से ही ये चीजें अपने लाइफ में लेकर के आई है, चाहे वो अबंडेंस हो, पैसा हो, या इनके घर के फर्नीचर हो, या कुछ भी हो, एक्स वाई जेड इनके लाइफ में, ठीक है। बट अभी ये सोचो ना कि व्यक्ति कितना अच्छा है, राइट। भले इनके पास थोड़ी चीजें है बट उनकी मेहनत की है, मेहनत करना जानते हैं व्यक्ति, राइट। तो हर किसी के मेहनत के हार्डवर्क को ना रिस्पेक्ट करना चाहिए, ठीक है। ये तो नहीं है ना कि विरासत में मिल गया तो भाई ले लिया, फैमिली का है, फलाना ठिकाना किसका किसका है, ठीक है, ले लिया मैंने या मेरे पास है, ऐसा कुछ सीन नहीं है इनके लाइफ में। यस, जो चीजें इन्हें पाई है वो बहुत ही मेहनत करके पाई है इन्होंने, ठीक है। सो इस व्यक्ति के अंदर यही इनके व्यक्तित्व की पहचान है। और जो व्यक्ति मेहनत करके कुछ अपने लाइफ में पाता है और ग्रो करता है ना, सो वो रिस्पेक्ट जीवन भर करेगा, ठीक है, जीवन भर करेगा। और यस, इस व्यक्ति को कर्मा पे काफी स्ट्रांग बिलीव है, इनको ऐसा लगता है कि कर्मा होता है, ठीक है। सो आपके पर्सन एक ऐसे पर्सन है जो आपको तकलीफ कभी नहीं देंगे, दुख नहीं पहुंचाएंगे। क्यों? आपको हर्ट नहीं करेंगे, because इनको ऐसा लगता है कि मैं अगर इसके साथ कुछ गलत कर रहा हूँ या गलत कर रही हूँ, सो एक समय ऐसा आएगा, ठीक है, जब मुझे भी ये चीज पलट के मिलेंगी या मुझे भी कर्मा मिलेगा, ठीक है। सो ये चीजों पे ना इनका स्ट्रांग बिलीव है, डेफिनेटली व्यक्ति बिलीव करते हैं डिवाइन टाइमिंग पे, कर्मा पे डेफिनेटली बिलीव करते हैं, ठीक है। सो, बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी थी PILE 2 आप लोगों के लिए। ओके, जितनी चीजें मुझे, मुझे मिली मैंने डेफिनेटली कवर करी है। इनकी राशि Aries, Leo, Sagittarius, Virgo, Taurus, Capricorn हो सकती है। Number 1, number 7, number 4, number 14, number 9, number 10 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। ये सारे नंबर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, या इनके बर्थ मंथ में, इनके बर्थ नंबर में ये नंबर शामिल हो सकते हैं, ठीक है। नंबर 1 आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो uh, ये थी PILE 2 वालों के लिए रीडिंग। रीडिंग पसंद आई हो तो रीडिंग को लाइक कीजिए, पॉजिटिव एनर्जीज को क्लेम कीजिए, ओके। और मैं यूनिवर्स से प्रे जरूर करूंगी PILE 2 कि आप बहुत जल्द अपने जो भी पार्टनर आपके नसीब में है, ठीक है, जो भी आपकी डेस्टिनी में है, वो आपको बहुत जल्द मिल जाए और उनके साथ एक हैप्पी रिलेशनशिप हो और आप अपनी लाइफ की एक न्यू बिगनिंग करें और आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियां आए, ठीक है। सो प्रेयर में PILE 2, PILE 1 आप सभी के लिए ही करूंगी, ठीक है, कि आपकी लाइफ में बहुत जल्द आप अबंडेंस पाओ इस व्यक्ति के साथ आपके नए जीवन के लिए, ठीक है। जब भी आप मिलोगे सो ढेर सारी शुभकामनाएं आपके नए जीवन के लिए। सो दोनों पाइल को ही मेरे तरफ से बहुत बहुत बधाई, इतने अच्छे पर्सन आपको मिलने जा रहे हैं, ठीक है। डेफिनेटली uh, मैं आप सभी के लिए प्रेयर करूंगी, ओके। अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो रीडिंग को शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ओके, लाइक जरूर करिए। ये थी PILE 2 आप लोगों की रीडिंग। मैं मिलती हूँ आप सभी से अगली रीडिंग में इसी तरीके के टॉपिक के साथ, ठीक है। Bye PILE 2।